Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की पोएम द डंकी और एक और पोएम देखेंगे ihadalittlepony. दोनों पोएम देखेंगे इसमें, इस Chapter में दोनों एक साथ ही दी गई हैं पोएम। तो शुरू करते हैं। If I had a donkey and he wouldn't go, would I wallop him? No no no. तो इसमें जो पोएट होता है वो बोलता है कि अगर मेरे पास डंकी होता और वो मेरे साथ कहीं नहीं जाता, मना कर देता जाने के लिए, मतलब अगर मैं उसको बोलता चलने के लिए और वो मना कर देता, तो क्या मैं उसको मारता? नहीं नहीं नहीं। I would find a little hay and give him some corn, then he would be the best donkey that ever was born. फिर मैं उसके लिए थोड़ी सी घास ढूंढता और उसके बाद उसको कुछ कॉर्न देता। कॉर्न क्या होते हैं? मक्के। और उसके बाद वो सबसे बेस्ट डंकी बन जाता। जो भी जितनी भी डंकी हैं दुनिया में उसमें सबसे बेस्ट डंकी बन जाता। तो ये हमारी एक पोएम हो गई। अब इसकी नेक्स्ट पोएम देखते हैं। ihadalittlepony. Pony का मतलब क्या होता है? छोटा घोड़ा जो होता है उसको पोनी बोलते हैं, ठीक है। I had a little pony, his name was Dapple Grey. I lent him to a lady to ride a mile away. तो इसमें पोएट बोलती है कि मेरे पास एक लिटिल पोनी है, एक छोटा सा घोड़ा है जिसका नाम है डैपल ग्रे। मैंने उसको एक औरत को उधार दे दिया था। और क्यों दे दिया था कि कुछ मील सवारी करने के लिए, कुछ, अ, कुछ मील दूर सवारी करने के लिए उस औरत को मैंने उधार दे दिया। She whipped him, she lashed him, she drove him through the mire. I wouldn't lend my pony now for all the ladies hire. लेकिन उसने क्या किया? उसने मेरे पोनी को मारा और चाबुक मारे, कोड़े मारे और उसके बाद उसने कीचड़ पे भी उसको चलाया। अब मैं किसी को भी अपना पोनी उधार नहीं दूंगी, चाहे कोई भी जो भी मांगने आएगा, जो भी किराए से लेने आएगा पोनी, मैं किसी भी औरत को अब अपना पोनी नहीं दूंगी। ये, ये पोएट बोलती है। तो देखो, अ, इसमें कुछ वर्ड मीनिंग है वो देख लेते हैं। डंकी, डंकी का मतलब होता है गधा। वेलॉप, वेलॉप का मतलब होता है कोड़े मारना या मारना भी बोल सकते हैं। लेडी का मतलब होता है औरत। विप्ट का मतलब होता है चाबुक मारना। लेंट का मतलब होता है उधार देना। और लेस्ट का मतलब भी होता है कोड़े मारना या चाबुक मारना, सेम मीनिंग होती है। मायर का मतलब होता है कीचड़ या दलदल, ठीक है। हायर का मतलब होता है किराए से, किराए से जब हम लेते हैं कोई चीज़ तो उसको हायर बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारी हो जाए। अब नेक्स्ट देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है another word for wallop is. पहले तो ये क्वेश्चन है, फिर पूछा है would the child hit the donkey. तो पहले पूछा है कि वेलोप का दूसरा वर्ड बताना है हमें, और उसी में सेकंड क्वेश्चन पूछा है क्या बच्चे ने डंकी को हिट किया था, मारा था। तो आंसर हो जाएगा another word for wallop is lashed.
तो वेलोप का दूसरा वर्ड हो जाएगा लेस्ट और उसी में सेकंड जो आंसर है वो हो जाएगा no the child would not hit the donkey. नहीं, बच्चे ने डंकी को नहीं मारा था। अभी वही सेकंड क्वेश्चन है, what would the child give the donkey? जो बच्चा था उसने डंकी को क्या दिया था? तो आंसर हो जाएगा the child would give hay and corn to the donkey. बच्चे ने क्या दिया था? घास दी थी और मक्का दिया था गधे को। ठीक है, और वहीं क्वेश्चन थर्ड है what is a pony? तो पोनी को क्या बोलते हैं, मैंने बताया था ना आपको। तो इसमें तीन ऑप्शन दिए हैं, a baby dog, a baby horse, a baby cat. तो क्या बोलते हैं इसको? Pony is a baby horse, छोटा घोड़ा बोलते हैं उसको। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what did the lady do to the pony? जो लेडी थी, जो औरत थी, उसने पोनी के साथ क्या किया था? She took care of the pony, क्या उसने पोनी की देखभाल की थी? She whipped and lashed him, क्या उसने उसको कोड़े लगाए थे और मारा था? या C she sold the pony, या उसने पोनी को बेच दिया था। तो क्या किया था उस लेडी ने? उसको मारा था। तो आंसर हो जाएगा she whipped and lashed him. ठीक है, क्वेश्चन है what did the child decide to do? बच्चे ने क्या निश्चय किया करने का? तो उसमें तीन ऑप्शन है। फर्स्ट है to lend the pony again to the lady, B है to never lend the pony to the lady again, और सी है to given the pony to the lady. पहला है कि वो क्या फिर से लेडी को उधार दे देगी अपना पोनी। सेकंड है क्या उसने ये सोचा था कि अब वो कभी भी किसी को भी उधार नहीं देगी अपना पोनी। और सी है कि वो अपना जो पोनी था, उसका घोड़ा था, वो फिर से लेडी को दे देगी। तो इसका क्या होगा, उसने ये निश्चय किया था कि वो अब कभी भी किसी को भी उधार अपना पोनी नहीं देगी। तो इसका आंसर हो जाएगा B, to never lend the pony to the lady again. ठीक है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Have you seen people beating animals, what do you think of such people? क्या आपने कभी देखा है कि जो लोग हैं वो जानवरों को मारते हुए देखा है आपने, और आपको क्या लगता है उनकी सोच कैसी है, आप उनके बा-, उन लोगों के बारे में क्या सोचते हो, वो आपको बताना है। तो अगर ये आप अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं, अपने खुद के वर्ड्स में लिख सकते हैं, या मैं आपको आंसर बता देती हूँ। फर्स्ट जैसे आंसर लिख सकते हैं हम, yes I have seen people beating animals, I think these people are very cruel और हार्टलेस एंड हार्टलेस। तो मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो जानवरों को मारता है या गाय को मारता है या, अ, डॉग को मारते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बहुत क्रूअल होते हैं, उनमें दया नहीं होती और बहुत ही हार्टलेस होते हैं, मतलब बिना दिल के होते हैं, उनके अंदर दिल ही नहीं होता, ऐसा मुझे लगता है। तो अभी क्वेश्चन है next, do you ever tease animals, do you think that you should be kind to them? क्या आपने कभी भी एनिमल्स को छेड़ा है किसी भी तरीके से? कोई कोई होता है ना जो एनिमल्स को छेड़ते हैं, जैसे कि डॉग को पत्थर मारते हैं या गाय को मारते हैं, तो क्या आपने ऐसा कभी किया है? और आपको ये बताना है क्या हमें जानवरों के प्रति दयालु होना चाहिए, ये आपको बताना है। तो आप अपने वर्ड्स में बता सकते हैं, अगर आपने छेड़ा है तो आप बताइए कि हाँ छेड़ा है, और नहीं छेड़ा तो बताइए। तो आंसर हो जाएगा, मैं बताती हूँ no I never tease animals, क्योंकि मैंने तो कभी नहीं छेड़ा। तो मेरा आंसर हो जाएगा no I never tease animals, मैंने कभी नहीं छेड़ा। Yes we should always be kind to them, और हमें हमेशा जानवरों के प्रति क्या दया दिखानी चाहिए, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नेक्स्ट देखते हैं, tell your friends about some unusual pets that you have seen. अब आपको अपने फ्रेंड्स से ये बताना है जो आपने कभी अनयूजुअल पेट्स देखे हो, मतलब असामान्य। अब सामान्य के तौर, सामान्य तौर पे तो लोग कुत्ता पालते हैं, तोता पालते हैं, लेकिन उनके अलावा जो पेट्स आपने ऐसे देखे हों वो आपको बताने हैं। जैसे कि आंसर हो जाएगा I have seen some unusual pets और मंकी, स्नेक, स्क्विरल एटसेट्रा। बहुत और भी तरीके के होते हैं, ये तो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे आंसर बता देती हूँ। अगर आपने इससे ज़्यादा एनिमल्स देखे हैं किसी के घर में जो अलग-अलग तरीके का के जो पेट्स हैं वो पालने का शौक़ रखते हैं, तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, से अलाउड। अब आपको जो नीचे वर्ड्स दिए गए हैं वो आपको ज़ोर ज़ोर से बोलना है, जैसे कि donkey, higher, hare, mile, mail, monkey, fire, fair, smile, snail, turkey, mire, mare, pile and pail, ठीक है। ये आपको ज़ोर ज़ोर से घर में प्रैक्टिस करनी है बोल के, जिससे कि आप अच्छे से बोल पाएँ वर्ड्स को, ठीक है। Stable, where we can find a stable. Stable क्या होता है, अश्वशाला भी बोलते हैं इसको। तो वो हम कहाँ हमें देखने को मिलती है, या तो वो बहुत बड़े बड़े फार्म हाउसेज में मिलती है, या आपको गांव में देखने को मिल जाती है जहाँ घोड़े वगैरह ये सब रहते हैं, वो आपको मिल जाएगी। तो आंसर हो जाएगा stable can be found in a village. Village में हमें देखने को मिल जाते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन है, name all the animals that live in a stable. Stable में कौन-कौन से जानवर रह सकते हैं, वो उन जानवरों का नाम हमें बताना है। जैसे कि horses and mares live in a stable, तो हॉर्सेज और मेयर्स स्टेबल में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, make two words from stable by removing letters from the beginning. अब आपको क्या करना है, स्टेबल जो वर्ड है उसमें से आगे के कुछ वर्ड्स निकाल के, आगे से वर्ड्स निकाल के आपको कोई भी टू वर्ड्स बनाने हैं, कोई भी दो वर्ड्स बनाने हैं। जैसे कि अगर स्टेबल में से हम एस हटा देंगे तो क्या बन जाएगा, टेबल, ठीक है। ऐसे ही एस टी दोनों हटा देंगे तो बन जाएगा एबल। तो ये दो वर्ड्स यहाँ बन जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, write a paragraph about your pet और एन एनिमल you love. अब आपको क्या करना है, अगर आपके यहाँ कुछ भी पालतू है तो आपको उसके बारे में कुछ लिखना है, और या फिर आप ऐसे जानवर के बारे में लिख सकते हैं जिससे आप, जो आपको बहुत पसंद हो, ठीक है। तो जैसे मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता देती हूँ, I have a pet dog, its name is Bruno. मेरे पास एक पेट डॉग है जिसका नाम क्या है? Bruno. His colour is white and his fur is very soft. उसका कलर वाइट है और उसका जो फर, उसके जो बाल हैं वो बहुत सॉफ्ट हैं। Every morning I go for a walk with him. और मैं उसके साथ सुबह डेली डेली घूमने जाती हूँ। I take good care of him. और मैं उसकी बहुत देखभाल करती हूँ। I love my dog very much. और मुझे, मैं अपने डॉग को बहुत प्यार करती हूँ। तो ऐसे आप कोई भी पैराग्राफ लिख सकते हैं किसी के भी बारे में, जैसे कि पैरेट, डॉग, कैट, जो भी आपको, जो भी आपके घर में पेट हो या आपको जो भी जानवर अच्छा लगता हो, ठीक है। अब नेक्स्ट है fill in the blanks with words that rhyme with. अब आपको नीचे कुछ वर्ड्स दिए हैं, जैसे कि कॉर्न, नो, मायर, ये वर्ड्स दिए हैं। अब इसके राइम करता हुआ आपको वर्ड इसके सामने फिल करना है, यानी जो आगे डैश है ना उसमें आपको फिल करना है। तो जैसे कॉर्न का हो जाएगा हॉर्न या बॉर्न, ठीक है। नो का हो जाएगा गो, मायर का हो जाएगा हायर, ठीक है। इसके अलावा भी जो राइम करते हैं वो आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा। तो ये Chapter यहीं ख़त्म होता है। I hope आपको अच्छा लगा हो, समझ में भी आया हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।
और चैनल को वीडियो को लाइक।
Thank you for watching.